Hi everyone, welcome to this brand new episode. This is Shivansh और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Linux के बारे में। It is a very important topic for like अगर आप command line use करते हो तो उसके लिए, चाहे आप मोबाइल फ़ोन का ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हो या फिर बहुत बड़ा हमारा सुपर कंप्यूटर है या आपका कॉमन लैपटॉप है, पीसी है, हर जगह Linux यूज़ होता है। बैकग्राउंड में हमारा सीएलआई चल रहा होता है, command line इंटरफेस जिसे हम बोलते हैं। जीयूआई पे हमें चीजें दिख रही होती हैं जिसे हम ग्राफिकल यूजर इंटरफेस बोल रहे हैं। अगर आपने कोई बटन क्लिक किया तो बैकग्राउंड में हमारा Linux कर्नल ही वर्क कर रहा होता है एट the end, चाहे वो सुपर कंप्यूटर हो, चाहे वो फोन हो या आपका पर्सनल लैपटॉप हो। तो आज की इस वीडियो में हम Linux देखने वाले हैं। एक्चुअल में अगर आप DevOps में जाना चाहते हो, अगर आप सिंपल सा लाइक आप पावर सेल यूज कर रहे हो या कमांड प्रॉम्प्ट यूज कर रहे हो, हर जगह आपको ये Linux के commands यूज आएंगे, ये Linux के बारे में आपको जानना होगा। And in this video we are going to discuss all those things. पहले थोड़ा सा थ्योरेटिकल देखेंगे और उसके बाद से commands चला के देखेंगे और लास्ट में आपको सीट भी मिलेगी जिसमें सारा कमांड वगैरह आपको डायरेक्टली मिल जाएगा। सो, चलते हैं वीडियो पे, पहले देखते हैं कि क्या क्या टॉपिक्स हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद से लाइक मैं कमांड चला के दिखाऊंगा अपने लैपटॉप स्क्रीन पे। So don't worry about all those things, पहले कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो, ठीक है। एंड I know video ये बहुत दिनों बाद आई है, बट अब मैं ट्राई करूंगा थोड़ा रेगुलर वीडियोस डालने के। सो स्टार्ट करते हैं what is Linux से। सो Linux क्या होता है? सबसे पहला एक एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? जो हमारे फंक्शंस को काम करे। आपने कुछ टाइप किया और कुछ हो जाए, आपने हार्डवेयर से इनपुट दिया, वो सॉफ्टवेयर क्या करेगा वो चीज। जैसे आपने कंट्रोल सी दबाया तो कंट्रोल सी दबाने से जो चीज मैंने सेलेक्ट की है वो कॉपी हो जाए। तो ये चीज कैसे पता चलेगी हमारे कंप्यूटर को, हमारे जो भी प्रोसेसर है, हमारा जो भी रैम है या जो भी मेमोरी हम यूज कर रहे हैं। एट the end हमारा कर्नल चलता है एक, जिसे हम बोलते हैं Linux kernel. Linux kernel, K E R N E L. इसमें क्या करते हैं हम, जो हमारा कमांड होता है वो हम देते हैं और उसके बाद से जो भी उसके पीछे बैकग्राउंड में हमारी चीजें लिखी होती हैं कि ये करने से ये हो, मैनुअली, मतलब आपके पास लिमिटेड ही तो बटन्स होते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल we, तो इन सब के पीछे कोड लिखा होता है। सो, ये करने से ये हो, ये सब हमारा कैसे होगा, वही कर्नल कर रहा होता है at the end, Linux kernel जिसे हम बोलते हैं। और Linux बहुत पॉपुलर यूज है, आप चाहे एस एस एच कर रहे हो, क्लाउड पे अपने वेबसाइट्स को डाल रहे हो या कुछ और कर रहे हो, तो एट the end आपको इन सब चीजों की जरूरत पड़ेगी। सो, एक बार ओवरव्यू देख लेते हैं कि क्या क्या वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, उसके बाद से एक एक टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले Linux क्या होता है, दूसरा यूजेस कहाँ कहाँ है इसके, तीसरा मतलब क्या इसका अलग अलग यूजेस हैं, यहीं पे हम डिस्कस कर लेंगे कि जैसे हमारा वर्चुअल बॉक्स हो गया, क्लाउड हो गया, यहाँ वहाँ कहाँ कहाँ यूज होता है, ये सारी चीजें देख लेंगे हम।
उसके अलावा इसके प्रोज और कॉन्स देख लेंगे। फिर आएंगे हम कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे हम देखेंगे कि commands कैसे चलाते हैं। आप अपने विंडोज़ में commands चला सकते हो, इनफैक्ट Ubuntu के सारे या Linux जिसे हम बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम देखेंगे commands के बारे में। पूरा मैं आपको पीडीएफ भी दे दूंगा commands का, वहाँ आप देख सकते हो। एंड एट द एंड कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Linux क्या होता है, ठीक है। सो ऑपरेटिंग सिस्टम मैंने बता दिया क्या हो गया। ऑपरेटिंग सिस्टम बेसिकली होता क्या है कि मैं कुछ एक्शन लूं और उसके अगेंस्ट एक आउटपुट आए। लाइक मैंने C T R L plus C दबाया, तो कैसे पता हमारे कंप्यूटर को कि ये करने से ये चीज़ कॉपी कर लो। बैकग्राउंड में एक कोड लिखा होगा, एक प्रोसेस हो रही होगी जो कि हमारा Linux कर्नल चलाता है, मैंने अभी बताया। और बाद में सारी चीज़ें वो वैसे वैसे काम करती हैं जैसे जैसे मैं बटन दबाता हूँ। हमारे बटन्स पे भी commands रहते हैं, ठीक है। सो जो आपने बटन दबाया उसके पीछे Linux के एक दो मतलब फंक्शंस चलेंगे, commands चलेंगे, या फिर जो भी मैंने लिखा है वो चलेगा। फिर एट द एंड उसके पीछे भी वो कोड लिखा होगा। जैसे मैं अभी आपको कमांड बताऊंगा, एक कमांड होता है एल एस। एल एस से क्या होता है, मेरी लिस्ट शो हो जाती है किसी डायरेक्टरी में, जितने भी फाइल्स होंगे उन सबकी लिस्ट आ जाएगी, ठीक है। उसी चीज को आपको ग्राफिकल दिखाया जाता है। जब आप माई कंप्यूटर खोलते हो तो आपको सारी फाइल्स फोल्डर अच्छे से दिखते हैं ना। असली में एल एस कमांड चलता है, उसकी सारी फाइलिंग वगैरह आती है और उसके अच्छे व्यू में जी यू आई में हमें दिखा दिया जाता है। एक्चुअल में काम सी एल आई में होता है, command line इंटरफेस और ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। तो जो आपका विंडोज हो गया, या फिर आपने Ubuntu सुना होगा, या फिर आपने काली Linux सुना होगा, काली Linux। सो ये सब क्या होते हैं, जी यू आई होते हैं। एक्चुअल में कमांड वही चल रहा होता है जो Linux के होते हैं। जितना फ्री हैंड आपको दिया जाता है, जैसे विंडोज में बहुत लिमिटेड कमांड चला सकते हो, Ubuntu में और ज़्यादा फ्री हैंड आपको मिलता है, और काली Linux में तो एथिकल हैकिंग भी आप कर सकते हो। सो, बहुत जो जो हमारी अलग अलग राइट्स हैं, जैसे Linux के कमांड ही चल रहे होंगे पर प्रोटेक्टेड होंगे, कुछ अलग अलग ग्रुप्स बना रखे होंगे हम, ये सारी चीज़ें मतलब ओपन हैंड मिलती जाती हैं। और विंडोज़ में वो चीज़ लिमिटेड होती है। और सी एल आई में हमारा एट द एंड सारी चीज़ें Linux भी होती हैं, CMD भी हम जानते हैं, पावर सेल जानते हैं। सो, ये सारी चीज़ें हमारी सी एल आई होती है, पावर शेल, ठीक है। सो बेसिक हमारा Linux ही कर रहा होगा। अब तक आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा Linux कहाँ मतलब क्या काम करता है बेसिकली। अब इसके यूजेस अगर हम देखें ना, तो अगर आपने क्लाउड में लॉगिन करना है, मान लो मेरा सर्वर है जो कि अमेरिका में है, उसमें मेरे को लॉगिन करना है, तो मैं उसमें विंडोज भी डाल सकता हूँ सर्वर बनाने के लिए। बट Linux बहुत लाइट वेट होता है और ओपन सोर्स है, लाइट वेट है और ओपन सोर्स है, ठीक है, कोई भी यूज कर सकता है और बहुत कम मेमोरी वगैरह लेता है। तो हमारा सर्वर है वो तो ऑलरेडी हमारा काम कर रहा है, इसलिए उस पर लोड और ट्रैफिक आएगा तो वो बहुत ज़्यादा मेमोरी कंज्यूम करेगा। सो हम एक ऐसा उस पर ऑपरेटिंग सिस्टम डालेंगे जो कि ईजिली हम लाइक कोई भी यूज़ कर पाए और बहुत कम मेमोरी ले, ठीक है। तो क्लाउड कंप्यूटिंग हो गया हमारा, या फिर जो हमारे सर्वर्स होते हैं उस पर हम Linux डालते हैं। दूसरा जो आपका CMD चल रहा होता है या फिर पावर सेल आप यूज़ करते हो, वो भी at the end Linux use करता है। तीसरा आप वर्चुअल बॉक्स जानते हो, वर्चुअल बॉक्स जो आप कंप्यूटर में एक छोटा सा कंप्यूटर बना सकते हो, एक नोड बना सकते हो, ये सब में काम आता है। फिर आप अगर DevOps में जाओ DevOps में, जिसमें हम अलग अलग चीज़ें लाइक कुबरनेटीज, डॉकर, ये सब में यूज़ करते हैं। तो इन सब चीज़ों में मेरे को बहुत ज़्यादा Linux के कमांड यूज़ होते हैं। इनफैक्ट आप अगर वी एस कोड भी यूज़ किया हो अगर आपने ना, तो नीचे जो हम टर्मिनल खोलते हैं उसमें भी हम Linux के कमांड ही एट द एंड चला रहे होते हैं, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें हो गई कि यूजेस कहाँ कहाँ हैं। अब अगला टॉपिक है हमारा प्रोज और कॉन्स। प्रोज एंड कॉन्स तो सबको पता है। प्रोज क्या है, ये ओपन सोर्स है और इजी टू यूज है, इजी टू यूज। अब जितना अच्छा आप इसे लाइट हैंडली यूज करना चाहें यूज कर सकते हैं। लाइक काली Linux में ये बहुत ज़्यादा फीचर्स देता है, वहीं विंडोज़ में बहुत लिमिटेड देता है, ठीक है। कॉन्स में हमारे मोस्टली आते हैं कि हमारा commands याद करना पड़ता है, commands लर्न करने पड़ते हैं, और थोड़ा जो बिगिनर्स होते हैं उन्हें ये समझ नहीं आता है commands वगैरह टाइप करना, थोड़ा समझने में टाइम लगता है, ठीक है। तो ये हमारा Linux के प्रोज एंड कॉन्स हो गए। अब एक चीज़ आती है Linux में, यूजर्स और ग्रुप्स और उनके परमिशंस। ये एक कॉन्सेप्ट है, अगर कमांड में चलाऊंगा तो उसमें यूज होगा, तो वहाँ डायरेक्टली हम देख लेंगे। सो, अभी मैं यहाँ पे बता देता हूँ यूजर, ग्रुप्स और उनके परमिशंस होते हैं। सो, एक होता है read permission, write permission, execute permission, और भी होते हैं बहुत सारे, पर मेजर ये तीन होते हैं, और एक ओपन मतलब कुछ नहीं, ठीक है। अब यूजर्स क्या होते हैं, बहुत सारे मेरे यूजर्स हो सकते हैं एक Linux में। लाइक आपने देखा होगा कि एक विंडोज में चार पांच आप यूजर्स बना सकते हो। सो यूजर्स क्या होते हैं, चार पांच मान लो मेरे यूजर्स हैं। अब उनको ग्रुप कर सकते हो आप ऑर्गेनाइजेशन वाइज, लाइक ये चार यूजर के पास ये परमिशन है और ये दो यूजर्स के पास ये परमिशन है। मान लो ये जी वन हो गया, ये जी टू हो गया, और इसमें यू वन यू टू है, और इसमें U one U two U two U three और यू फोर है। तो इन चारों के पास क्या क्या परमिशन होगी, मैं उन्हें ऐसे दे सकता हूँ, पूरे ग्रुप को परमिशन दे सकता हूँ और यूजर वाइज भी परमिशन दे सकता हूँ। सो ये परमिशंस और ग्रुप्स हो गए, ठीक है। सो बेसिक चीजें हमने देख ली। अब मेन तो होता है जो प्रैक्टिस होता है हमारा, जो चीजें देखेंगे। तो अब हम चलेंगे कंप्यूटर स्क्रीन पे और वहाँ commands चला के देखेंगे बहुत सारे, और वहाँ पे कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। तो वेलकम बैक एवरीवन, ये रही वो सीट जिसकी बात मैं कर रहा था। अब ये सारा चला के मैं आपको दिखाऊंगा, मतलब देख लेंगे हम मोस्टली चीजें इसमें से, ठीक है। अब उसके पहले क्या करना होगा, अगर आपको लाइक Linux के पास परमिशन है, आप अगर आपके पास वर्चुअल बॉक्स हो उसमें डायरेक्ट आप Linux का इमेज डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो। आपके पास अगर क्लाउड हो तो उसमें डायरेक्ट DevOps वगैरह अगर आप करते हो, ए डब्ल्यू एस पे आपका मशीन है तो वहाँ भी Linux हो। पर अगर आपको विंडोज़ इलेवन में चलाना है तो उसकी ये ट्रिक है, आप सर्विसेज में जाओ, यहाँ से सर्च करो सर्विसेज और सर्विसेज में जाओ और नीचे आओगे तो आपको एक चीज़ मिलेगा विंडोज सब सिस्टम फॉर Linux, इसको ऑन कर देना है आपको, ठीक है। इसको ऑन करने के बाद से आपको आना है आपके प्ले स्टोर में, प्ले स्टोर बोल रहा हूँ, माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, स्टोर में, और Ubuntu का कोई सा भी एक वर्जन इंस्टॉल कर लेना है, लेटेस्ट सपोर्टेड वर्जन, ठीक है। मैंने ये वाला किया है, सो आप भी ये कर सकते हो।
फिर अपने कंप्यूटर को रिस्टार्ट कर देना और आपके पास आपके डिवाइस में यहाँ पे Linux आ जाएगा। Linux के अंदर मैंने Ubuntu इंस्टॉल किया था तो ये Ubuntu आ जाएगा। अगर नहीं आया तो रिस्टार्ट कर देना आपका कंप्यूटर। अब इसके अंदर बहुत सारी फाइल्स एंड फोल्डर होंगी, जैसे मेरे मशीन में होती है, उसमें बिन होता है, यूजर्स के सारे डिटेल यूजर में होते हैं, रूट होता है जो हमारा स्टार्टअप के टाइम चलता है, ईटीसी होता है, होम में मेरे सारे फाइल्स होते हैं, जैसे मेरे यूजर्स के जो जो भी फाइल होंगे वो सारे यहाँ पे आएंगे। सो बेसिक जो हमारा Ubuntu के अंदर होता है ना मशीन, वो सारी चीजें यहाँ पे आ जाती हैं। ये देखो पूरा का पूरा आ गया। रूट क्या होता है मेरा, जो स्टार्टअप के समय चलता है, देखो उसे मैं एक्सेस भी नहीं कर सकता। सो मोस्ट ऑफ द चीजें इसमें होंगी। अब एक चीज और होगी यहाँ पे, आप यहाँ पे सर्च में आओगे और Ubuntu लिखोगे तो आपके पास Ubuntu का कमांड सेल आ जाएगा, मतलब ये पूरा चीज मेरा खुल जाएगा इन Ubuntu, ठीक है। पहली बार आपसे यूजर नेम पासवर्ड मांगेगा, पर देखो मैंने यूजर वो शिवांश दिखाया था ना, वो यहाँ पे बन जाएगा। पहली बार यूजर नेम और पासवर्ड दे देना, ठीक है। सो इससे क्या होगा, ये सारी चीजें मेरे में आ जाएंगी। मैं अब यहाँ पे Linux के सारे commands यूज कर सकता हूँ इन विंडोज अपने पूरा का पूरा, ठीक है। ऐसे करता तो कुछ कुछ हो जाते, लेकिन कुछ नहीं होते। लाइक CMD आप यूज करते अगर यहाँ पे आके, कमांड प्रोब हम जिसे बोलते हैं, इसमें भी कुछ चीजें यूज हो जाती, मोस्ट ऑफ द चीजें नहीं हो पाती। पर अब हमारा क्या होगा, Ubuntu में अगर आप चलाओगे सो मोस्ट ऑफ द चीजें इसमें चल जाएंगी, ठीक है। सो अब आओ एक एक करके सारे कमांड चलाते हैं। सबसे पहला कमांड है हमारा PWD। PWD क्या करता है, print the current working directory. जिस भी डायरेक्टरी में हूं मैं उसका दे देगा कि मैं होम स्लैश शिवांश में हूँ। जब अभी मैंने लोकल फाइल दिखाई थी आपके, उसमें शिवांश नाम का एक था जिसमें मेरे सारे फाइल्स थे। अब उस फाइल के अंदर की सारी चीजें देखनी है तो इसके दो कमांड है, एल एस एल और एल एस ए। देखो हिडन भी अगर आपको देखना है, एल एस दबाओगे तो आपको सिंपल फोल्डर दिखेंगे, एल एस ए दबाओगे तो आपको सारे हिडन फाइल भी देखेंगे, जिसमें भी डॉट होता है वो हिडन होता है, ठीक है। और एल एस हाइफन एल दबाओगे तो ये चीजें लिस्ट व्यू में दिखेंगी with read write and executable permission. अब देखो read write, read write, executable, ये सारे परमिशंस है मेरे, ये जो लिखे हुए हैं ना, ये अलग अलग परमिशंस होते हैं। इनका एक फॉर्मेट होता है कि पहले तीन होते हैं रीड के लिए, मतलब ओपन टू ऑल होते हैं, फिर यूजर्स के लिए होता है, फिर अभी मैंने ग्रुप्स वगैरह बताया ना, तो इनके परमिशन होते हैं। पहला तीन इसके लिए होता है, ग्रुप्स के लिए, फिर यूजर के लिए। एग्जैक्टली मेरे को याद नहीं है, आप गूगल करके देख सकते हो। पर यहाँ पे देखो लिखा है कि यूजर के लिए रीड और राइट परमिशन है, ठीक है। एग्जीक्यूटेबल मतलब एक्स होता है। तो ये सब चीजें आप लिस्ट व्यू में देख सकते हो। अगला कमांड cd है। cd से क्या हो सकता है, आप cd डॉट डॉट करोगे तो बैक जा सकते हो। तो मैं cd डॉट डॉट लिखा, एक और बैक आ गया। यहाँ पे pwd देखूं तो मैं स्लैश पे हूँ। यहाँ पे मैं cd होम करूँ, मैं चेंज डायरेक्टरी करके होम में आ गया, मतलब चेंज डायरेक्टरी आप करते हो। जैसे अभी मैं होम में हूँ, मैं शिवांश में अगर जाना है तो मैं ls करूंगा, cd Shivansh लिख दूंगा, मैं cd इसमें हो गया, ls करा। मान लो मुझे ओपन स्टैक में जाना है तो मैं करा cd ओपन स्टैक और ओपन स्टैक और इसके अंदर आ गया मैं। डायरेक्टरी है नहीं एग्जैक्टली, जो हमारे ब्लू कलर के होते हैं वो सारे डायरेक्टरी होते हैं, ये सब फाइल्स हैं मेरे। तो ये अलग अलग commands हो गए मेरे। टच से क्या कर सकते हो आप, फाइल बना सकते हो। मान लो मेरे को, मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, यहाँ पे ये तीन फाइल्स है और फोल्डर्स हैं, ठीक है। तो मैंने टच करके लिखा A B C dot T X T, मतलब इस नाम से एक फाइल बना लो। अब मैं एल एस करा, देखो A B C dot T X T नाम से एक फाइल बना दी। अगर मुझे फोल्डर बनाना होता तो मैं लिखता make directory M K D I R folder one. इससे क्या होगा, मेरा फोल्डर वन नाम का बन गया। अब इसमें मैं सी डी करके फोल्डर वन में जा सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो तो ये खाली है। यहाँ पे फिर आप टच करके, या फिर मेरा एक कैट कमांड होता है, कैट में भी आप यूज कर सकते हैं, या नैनो होता है। ये तीन हमारे राइटर्स होते हैं। जैसे आप टेक्स्ट राइट करते हो ना आप, आप नोटबुक पे या फिर वी एस कोड पे, वैसे ही आप इन तीनों अलग अलग तीनों होते हैं, आप इन तीनों का में से किसी का भी यूज कर सकते हो, अपनी अपनी चॉइस है। और आप कोई सा भी यूज करके आप फाइल वगैरह लिख सकते हो। टच करा मैंने A B C dot T X T, इसके अंदर मैं बना रहा हूँ, मैंने एल एस करा, देखो फोल्डर वन के अंदर ये फाइल बन गया, ठीक है। अब मान लो मुझे रिमूव करना है वो चीज़, मैंने रिमूव लिख दिया A B C dot T X T. अब ये सारे कमांड आप डायरेक्ट चलाते हो अपने कंप्यूटर में। अब देखो एल एस करा तो कोई फाइल वहाँ पे है नहीं, एल एस हाइफन ए करूंगा मैं अगर, मेरे सारे फाइल्स आ जाएंगे। अभी कुछ नहीं है, एल एस हाइफन एल करा नहीं है, टोटल जीरो फाइल्स हैं मेरे फोल्डर के अंदर। तो ये मेरे अलग अलग कमांड है। नैनो को आप यूज कर सकते हो टेक्स्ट एडिटर की तरह। अब मान लो कुछ कमांड आपके यहाँ नहीं चल रहा है ना, जैसे आपके यूजर के पास परमिशन थी, मैंने दिखाया था अभी, मैं बैक जाता हूँ एक बार, यहाँ पे एल एस करूँ मैं, एल एस हाइफन एल करा, मान लो मेरे पास कुछ कुछ commands यूजर को हैं, जैसे यहाँ मेरा यूजर नेम लिखा है शिवांश, तो इसके पास ये ये commands हैं इस फोल्डर में, इसके पास read write execute, read write execute, मतलब ये सारे मतलब शुरू के जो होते हैं इस यूजर के लिए होते हैं। सो, इस यूजर के पास रीड राइट और एग्जीक्यूट का पूरा कमांड है। अब मान लो मुझे कुछ ऐसा करना है जो केवल सुपर यूजर ही कर सकता है, तो मैं क्या करूंगा, सूडो लिखूंगा और उसके आगे जो भी कमांड है मेरा एल एस लिख दूंगा। मेरे को ये पासवर्ड पूछेगा, उसके बाद सारी चीजें चीज हो जाएंगी। अभी के लिए मेरे को पासवर्ड मुझे याद नहीं है, फिर ठीक है नहीं, तो आप पासवर्ड डालोगे तो ये कमांड अपने आप रन हो जाएंगी। मतलब सुपर यूजर बना दो मुझे और ये चीज एग्जीक्यूट कर दो, इससे ये होगा। क्लियर लिखूंगा तो ऑब्वियसली पूरा स्क्रीन क्लियर हो जाएगा। सॉरी मैं कमांड गलत लिख दिया, ये पूरा स्क्रीन क्लियर हो गया। एक और चीज बताता हूँ, हिस्ट्री लिखोगे सारी हिस्ट्री आ जाएंगी जो भी मैंने commands यूज करा होगा। तो मैंने पिछले वीडियोस में ये सारी चीजें बताई थी, क्यूबरनेटीज, डॉकर वगैरह, तो उन सारी लिस्ट ऑफ commands मेरे हिस्ट्री में सेव रहती हैं। अब सी एच मॉड करके है, देखो अब सी एच मॉड में क्या होता है, आपकी कुछ नंबर्स होती हैं, सेवन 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 होता है सारे परमिशन देने के लिए, सेवन सेवन फाइव होता है, उसके बाद आप फाइल नेम दे दोगे तो आप उसको सारा परमिशन दे, दे सकते हो। लाइक मैं एक बार दिखाता हूँ, एल एस हाइफन एन लिखा, एल लिखा मैंने। अब देखो ओपन स्टैक वाले फोल्ड जो मेरा फाइल है उसके आगे बहुत कम परमिशन है, तो मैं क्या करूंगा, C H M O D seven seven five और ओपन स्टैक लिख दिया।
अब एल एस हाइफन एल लिखूंगा मैं, उसके पास सारी परमिशंस आ गई। ये देखो पहले ये था, ये हो गया, ठीक है। सो मैं अलग-अलग चीज़ें कर सकता हूँ, अलग-अलग नंबर्स अलग-अलग चीज़ें बताते हैं। और एक चीज़ और, अगर आप कीबोर्ड का अप एरो दबाओगे तो आप commands को वापस जा सकते हो, जो भी आप हिस्ट्री में लिखा हो पूरा ऐसे देख सकते हो। अब देखो मैंने इस पे सेवन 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 दे दिया तो ये पूरा परमिशन मुझे मिल गया। तो C H M O D seven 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 दे के फाइल नेम लिखोगे तो उसकी सारी परमिशंस आपको मिल जाएंगी यूजर को। फिर कुछ प्रोसेस मैनेजमेंट के commands हैं, लाइक अगर आपको देखना है कितना रैम आप यूज़ कर रहे हो, तो ये सब अलग-अलग कमांड होते हैं। लिखा मैंने तो सारे प्रोसेसेस दिख जाएंगे, देखो ये सारे प्रोसेसेस चलते हैं। अब कंट्रोल सी दबाओगे बाहर आ जाओगे, कहाँ भी हो तुम, ठीक है। तो ये याद रखना कुछ चीज़ें। आईपी कॉन्फ़िग लिखोगे तो आपके सारे आईपी एड्रेसेस के डिटेल, इंटरनेट की डिटेल आ जाएंगे। आईपी कॉन्फ़िग, ठीक है, इसमें आईपी कॉन्फ़िग नहीं फाउंड हो रहा है, लेकिन अगर आप CMD में चलाते हो अपने, क्योंकि ये हो सकता है मेरा नया सब सीक्वेंस बनाया मैंने, उसमें प्रॉब्लम आ रही हो, आप Linux में लिखोगे ना आ जाएगा डायरेक्ट। मैंने यहाँ पे आईपी कॉन्फ़िग लिखा, ये मेरे सारे वाईफाई एड्रेसेस वगैरह के नाम दिखा देगा, ठीक है। ऐसे ही और भी कमांड होते हैं, लाइक एसएसएच से आप क्या कर सकते हो, अपने सर्वर पे लॉगिन कर सकते हो। एसएसएच और आईपी एड्रेस देते हैं हम, एसएसएच और आईपी एड्रेस ऐसे करके one two three dot one two dot one two, ऐसे मान लो ये आपका आईपी एड्रेस है, मैं यहाँ पे एसएसएच कर सकता हूँ डायरेक्ट। अभी मेरे पास इसका एक्सेस नहीं होगा क्योंकि ये अवेलेबल नहीं है ये राउट, ठीक है। तो आप एसएसएच ऐसे करके लॉगिन कर सकते हो। एक चीज़ और, आपको मान लो अगर बाहर का कोई चीज़ इंस्टॉल करना हो तो आप यम के हेल्प से इंस्टॉल कर सकते हैं, like yum install nano, nano writer होता है ना, मैंने इंस्टॉल कर दिया। या फिर आप ऐसे इंस्टॉल कर सकते हो। अभी के लिए यम नहीं है तो आप क्या यूज़ कर सकते हो, apt get nano, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा है apt get install और पैकेज नेम, आप देख सकते हो गूगल पे कौन सा पैकेज है। अब आपको कुछ चीज़ देखनी है लाइक डिस्क से रिलेटेड, du लिखो आपको दिख जाएगा कितना डिस्क, df लिखो, लाइक अलग-अलग चीज़ें दिख जाएंगी, आप कितना यूजेस हैं, कितना अवेलेबल है, क्या क्या अलग-अलग फाइल्स यूज हो रही हैं, कहाँ पे स्टोरेज की सारी डिटेल्स आ जाएंगी। वैसे ही you name लिखा तो सिस्टम इन्फो का नेम आ जाएगा, ठीक है। तो देखो ये मेरा पूरा सिस्टम नेम आ गया। अगर आपको देखना है आपके Linux कौन से वर्जन में है तो आप you name hyphen ए लिख सकते हो। होस्ट नेम लिखा, मेरे को सिस्टम का होस्ट नेम मिल जाएगा जो ये है। तो अलग-अलग कमांड है। एक चीज़ और आप कर सकते हो, जैसे मान लो मैंने क्या करा, एक फाइल बना दी और उसको नाम दे दिया, यहाँ पे बना लेते हैं हम नैनो, या फिर यूज करते हैं हम, तो मैंने एक फाइल बनाई C dot bat. Dot bat क्या होता है, बैट फाइल बनाई मैंने। बैट फाइल से क्या होगा, ये स्क्रिप्ट मेरी रन करेगी। मैंने इसे क्या करा, nano A B C dot bat, इससे क्या होगा, मैं इसके अंदर आ गया। अब पूरी मेरी सेल स्क्रिप्टिंग होती है, एक करके जो भी मैं लिखूंगा, मान लो हेलो को हेलो लिखा मैंने, जो भी यहाँ पे लिखा है ना वो मेरा हो जाएगा, मतलब को हो जाएगा, राइट हो जाएगा मेरे स्क्रीन पे। अब इसको सेव करने के लिए कंट्रोल इससे क्या होगा, देखो मैंने हेलो लिखा था ना, इससे क्या होगा कि आपकी फाइल के सारे कंटेंट आप देख सकते हो नैनो की मदद से। इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, इसमें मैंने एको लाइन लिखी है, ठीक है। अब एको लाइन क्या करेगा, जैसे मान लो मैंने A B C dot bat चलाया, ये क्या करेगा, तो मैंने लिखा एस एच मतलब सेल में चलाओ बी सी डॉट बैट, और उस फाइल में क्या लिखी थी मेरे, एको कर दो बैट को, ठीक है। मैं दिखाता हूँ आपको क्या लिखा था, एको कर दो हेलो को, सॉरी बैट मैंने बोल दिया, तो हेलो एको कर दो। और इसके आगे आप और भी चीजें लिख सकते हो। मान लो आपको कोई काम करवाना हो पूरा स्क्रिप्ट, आप अलग-अलग फाइल बना के उसमें पूरा का पूरा स्क्रिप्ट लिख सकते हो और एस एच की मदद से उसे चला सकते हो, ठीक है। पूरा लूप भी बना सकते हो अगर आप प्रोग्रामिंग जानते हो वगैरह तो। सो ये पूरा का पूरा आप बैच स्क्रिप्टिंग कर सकते हो और इजीली आप चीज़ों को बना सकते हो। सो आई होप आपको कुछ समझ आया होगा सेल स्क्रिप्टिंग क्या होती है, Linux क्या होते हैं। आप विंडोज़ 11 में ही चीज़ों को चला पा रहे हो और पूरा का पूरा यहाँ पे कमांड का एक बेसिक सा लिस्ट भी आपको मिल गया है जो आप यूज़ कर सकते हो ईजिली। सो आई होप आपको वीडियो में कुछ समझ में आया होगा और आपको समझ में आया हो तो make sure to subscribe this channel, like this video and share this to your friends and colleagues. Thank you so much for watching this video till the end.